गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं हूं आपके एजुकेटर पूर्णिमा और हम करेंगे worksheet नंबर 34। सब्जेक्ट है आपका Social Science, हिस्ट्री हम पढ़ रहे हैं। क्लास आपकी सेवेंथ है और ये worksheet है 15 फरवरी की। डिवोशनल पाथ ऑफ डिवाइन। तो स्टूडेंट्स ये देखो कि अभी तक हम इसमें क्या-क्या कवर कर चुके हैं। पहले हमने देखा कि कुछ लोग कहते हैं कि ब्रीदिंग पे फोकस करना चाहिए तब हमें मुक्ति मिल सकती है। फिर किसी ने कहा जैसे कि अद्वैतवाद में ये बात थी कि भाई जो गॉड है, जो भगवान है और जो आत्मा है, ठीक है, वो एक ही हैं। फिर विशिष्ट अद्वैतवाद में कहा कि भाई बेशक से गॉड और जो आत्मा है वो आ, मतलब मिल जाते हैं, लेकिन आत्मा जो है अपना अलग से अस्तित्व बनाकर रखती है। ठीक है, ये चीज़ें अभी तक हम पढ़ चुके हैं। अब होता क्या है कि अब भगवान किसी ने देखा तो है नहीं, अब सबका कहा ऐसा जाता है कि भाई सबका ना डिफरेंट एक्सपीरियंस होता है इस चीज़ को लेके। जी जो लोग जैसे जो बड़े बड़े संत होते हैं, बड़े बड़े साधु होते हैं, सब सब ही एक डिफरेंट काइंड ऑफ पाथ में जाते हैं। लेकिन अब मान लो, मतलब मेरा ऐसा पर्सपेक्टिव है, जैसे दिल्ली से, सोनीपत से दिल्ली जाने के बहुत सारे रास्ते हैं, आप किस रास्ते से जाते हो उसी रास्ते का आपको ज़्यादा पता होगा ना। तो सब लोग ऐसे ही अपने अपने रास्ते यहाँ पर बताते हैं। पाथ मतलब जो रास्ता बता रहे हैं वो कहाँ तक जाने का, डिवाइन तक जाने का। डिवाइन मतलब भगवान तक जाने का या फिर उस शक्ति तक जाने का जिससे मिलने के बाद आपके सारे क्वेश्चन सेटिस्फाई हो जाते हैं। तो नाथपंथी, सिद्धा और योगीज, इनके बारे में बात करते हैं। अब क्या है, ये कहाँ पर था, मतलब इनका ज़्यादा सा जो फैलाव था, ज़्यादा इनका प्रचलन कहाँ पर था। Place and period, North India around twelfth century. Twelfth century में इनका, अभी हमारी कौन सी चल रही है, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी चल रही है। तो ट्वेल्थ सेंचुरी में इनका मतलब उभरा, अब जैसे अगर देखा जाए तो आज के ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में साइंटिफिक सेंचुरी है, कम लोग हैं जो भगवान को मानते हैं, कम, बहुत सारे लोग ऐसे जो क्वेश्चन करते हैं कि भगवान है कि नहीं है, ठीक है ना। तो ट्वेल्थ सेंचुरी की बात है ये। वो क्रिटिसाइज़ करते थे जो रिचुअल्स वगैरह होते हैं, कन्वेंशनल रिलीजन जो होते हैं, सोशल ऑर्डर होता है। सोशल ऑर्डर मतलब जैसे जात पात को मानते हैं कि भाई तुम ब्राह्मण हो, तुम शूद्र हो, तुम क्षत्रिय हो, ये इन सब चीज़ों को using simple logical argument, simple logical argument देते थे। They advocated renunciation of the world. वो कहते थे कि हमें, हम, हमें जो रिन्यूशिएशन का मतलब त्याग करना, हमें जो दुनिया है उसको त्याग देना चाहिए और क्या करना चाहिए, अपने आप को फाइंड करने का प्रोसेस शुरू करना चाहिए। To them the path of salvation lay in meditation. उनके अकॉर्डिंग जो पाथ है मुक्ति, मुक्ति का मतलब मरना नहीं होता, मुक्ति का मतलब होता है हर दर्द, कष्ट, हर प्रॉब्लम से मुक्ति मिल जाना, ठीक है, एक अल्टीमेट हैप्पीनेस मिल जाना। तो वो हमें मेडिटेशन के फॉर्म में मिलती है, क्योंकि भगवान की कोई फॉर्म तो है नहीं, वो फॉर्मलेस है, ठीक है। And the realization of oneness with it, कि उसके साथ एक होकर देखना सिर्फ मेडिटेशन के थ्रू पॉसिबल है, ये उनका मानना था, ठीक है। दे एडवोकेटेड, अब बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मंत्र जाप से कहते हैं, अब कुछ लोग ऐसे भी आएंगे वो कहेंगे कि नहीं नहीं कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से रहो, अच्छे कर्म करते रहो। तो सबकी अपनी अपनी फिलोसफी है। They advocated intense training of the mind and body. वो कहते हैं कि माइंड और बॉडी की ना इंटेंस ट्रेनिंग करवाई जाए, लाइक मेडिटेशन में हम यही तो करते हैं ना।
Yogasana, breathing exercise, meditations. Their criticism of conventional religion created the ground for the devotional religion to become a popular force in northern India. ठीक है, देन यहाँ पे देखेंगे a fire side gathering of ascetic. यहाँ पे कह रहे हैं कि एक फायर के चारों ओर जो एसेटिक है ये साधु बैठे हैं यहाँ पर आराम से अपना। तो यहाँ पे अब हम बात करेंगे तो बात हो रही है नॉर्थ इंडिया में। नॉर्थ इंडिया में कहते थे योगासना करो, ब्रीदिंग एक्सरसाइज करो, मेडिटेशन करो, उससे ही हमें सब कुछ मिल जाएगा और हमें दुनिया में ज़्यादा मोहमाया में नहीं रहना चाहिए, हम यहाँ पे दुनिया में अपनी मुक्ति के लिए आए हैं, हमें उसी प्रोसेस पर जाना चाहिए। ठीक है, द सेंट ऑफ महाराष्ट्र। अब महाराष्ट्र के संतों की बात करते हैं। अब ये कहाँ पर था? ये जैसे नॉर्थ इंडिया में फेमस था तो ये पंधारपुर महाराष्ट्र में। ये कब तक था? तेरह सेंचुरी से सत्रह सेंचुरी में फेमस था। अब क्या होता है कि यहाँ पे ज्ञानेश्वर जो हैं, नामदेव, एकनाथ, तुकाराम, ये सखुबाई, चोखा मेला, ये सब फेमस वहाँ के संत थे। डाइटी, ये किसको पूजा करते थे? ये लॉर्ड विट्ठल हैं। ठीक है, लॉर्ड विट्ठल जो हैं वो एक भगवान विष्णु की ही फॉर्म है। अगर आपसे पूछा जाए कि लॉर्ड विट्ठल कौन से भगवान की फॉर्म है तो वो है विष्णु की। और अगर आप ध्यान से सुन रहे हैं तो आप कमेंट करके भी बता सकते हैं कि लॉर्ड विट्ठल कौन से भगवान की एक अवतार हैं। Central notation, personal God reside in the heart of all people. इनका मानना था, इनकी मतलब जो सेंट्रल एक केंद्रीय एक सोच थी ना, वो ये कहते थे कि जो भगवान है वो लोगों के दिलों में रहते हैं। Songs were written in the local language, Marathi भाषा में सॉन्ग लिखे जाते थे। दिस सेंट पोएट्स, ये सेंट पोएट जो थे रिजेक्ट करते थे हर फॉर्म के रिचुअलिज्म को, जो भी आउटपुट डिस्प्ले था, सोशल डिफरेंस था जन्म के आधार पर। They even rejected the idea of renunciation. उन्होंने इवन जो त्याग का, जैसे अभी हमने पढ़ा ना, जो ये संत ये थे, नाथपंथी थे, सिद्धास था, योगीज थे, ये कह रहे थे कि रिन्यूशिएशन करो भाई, त्याग दो दुनिया को। ये कहते थे कि भाई आराम से रहो, अपनी फैमिली में कोई त्यागने की ज़रूरत नहीं है। They even rejected the idea of renunciation, preferred to live with their family, earning their livelihood like any other person while humbly serving fellow human being. यानी कि साथ के लोगों को सर्व भी करते रहते थे, उनकी हेल्प भी करते रहते थे, दैट मीन्स द कर्मा। ठीक है, a new humanist idea emerged as they insisted bhakti lay in the sharing others. वो कहते हैं कि भक्ति जो है ऐसा नहीं है कि तुम दुनिया छोड़ के चले जाओ, अब कौन सा प्रोसेस सही है वो एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल के ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, एज द फेमस गायत्री संत जो थे Narsi Mehta, they are Vaishnavas who understand the pain of other. वो वैष्णवाज थे जो कि दूसरे का पेन समझ सकते थे। ठीक है बच्चा, अब यहाँ पे देखो, at devotion around Vitthal gave rise to the Warkari sect. Warkari sect को उभार दिया जिसने। Lay emphasis on annual pilgrimage to Pandharpur. तो कहते हैं कि हर साल एक पंधारपुर एक विजिट की जाए, तीर्थ यात्रा पे जाया जाए। पिलग्रिमेज क्या होती है? तीर्थ यात्रा होती है। पिलग्रिमेज क्या होती है? तीर्थ यात्रा। ठीक है, लिख लेंगे, ये बहुत बार काम आएगा, तीर्थ यात्रा। ठीक है, The cult of Vitthal emerged as a powerful mode of devotion. Devotion होती है भक्ति, ठीक है। And was a popular amongst the people. Sakhubai was a woman. Sakhubai एक वुमेन थी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये मैन वुमेन और सोशल डिफरेंस को नहीं मानते थे। अब आपको क्या करना है, बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है ये। Share your picture in the WhatsApp group of your class while doing yogasana और प्राणायामा। तो आपको बैठना है, अपनी मम्मी को बोलना है कि मेरी एक ऐसे वाले बैठे हुए की फ़ोटो खींच दीजिए जिसमें मैं योगासन कर रहा हूँ, ठीक है। मतलब मैंने कुछ अच्छा नहीं बनाया है बट आप, और वो आपको आपके व्हाट्सएप में भेजनी है। Describe the belief and the practice of Nathpanthi, Siddhas and Yogi. आपको क्या करना है, बिलीफ और जो प्रैक्टिस है नाथपंथी, इसकी क्या क्या बिलीफ है वो। अब अब मैंने क्या किया है, मैंने पांच लिखे हैं। मैंने पांच इसलिए लिखे हैं कि आप इसमें से कोई भी तीन जो आपको आसान लगे वो लिख लेना, ठीक है। तीन काफ़ी रहेंगे, ठीक है। तो मैंने पांच इसलिए लिखे, किसी बच्चे को कोई कोई चीज़ आसान लगती है, किसी बच्चे को कोई आसान लगती है। तो दे क्रिटिसाइज रिचुअल्स। रिचुअल क्या होते हैं, जैसे कि हम यज्ञ वगैरह करते हैं, पूजा पाठ वगैरह करते हैं, जो रीति रिवाज होते हैं उनको मानते हैं, वो उनको नहीं, वो क्रिटिसाइज करते थे, उनकी निंदा करते थे। They advocate renunciation of world, वो मतलब त्यागना, जो आ, आ, संसार को त्यागने की बात करते थे कि त्याग त्युग के अपना ध्यान लगाओ। To them the path of salvation lay in meditation, वो मेडिटेशन को ज़्यादा प्रेफर करते थे। अल्टीमेट रियलिटी ये कर देना। They advocated intense training of mind and body, ठीक है। तो इस तरीके से आप इनको लिख लेंगे। अगर और छोटा करना है तो यहाँ से आप ऐसे कर सकते हैं। इंटेंस ट्रेनिंग कैसे करेगा बंदा, ठीक है, यहाँ तक लिख सकते हैं, इनको छोड़ सकते हो, ठीक है। अब मर्जी आपकी है कौन से पांच आपको अच्छे लग रहे हैं, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन हो गया ना, अब चलते हैं नेक्स्ट पे। Where was an important centre of Bhakti tradition in Maharashtra? कहाँ पर था ये भक्ति ट्रेडिशन? हमने यहाँ देखा ना, कहाँ पे था? पंधारपुर महाराष्ट्र में। और कब से कब तक था? थर्टीन्थ सेंचुरी से सेवनटीन्थ सेंचुरी, ठीक है। अब चलते हैं यहाँ पे। How was the attitude of Sant of Maharashtra toward the caste? वो तो मानते ही नहीं थे कास्टिज्म को, क्योंकि जो बाय बर्थ था, ये कहते हैं ना बेस्ड ऑन अ बर्थ, उसको क्या करते थे, रिजेक्ट करते थे, ठीक है। तो यही लिखना है कि वो उस चीज़ को मानते ही नहीं थे। These saint poet rejected all form of ritualism, her form के रिचुअलिज्म को रिजेक्ट करते थे। Outward display of piety, social differences. Social differences का मतलब क्या हो गया कि तुम गरीब हो, अमीर हो, तुम इस कास्ट से हो, तुम उस कास्ट से हो, तो का एंड कास्ट सिस्टम, इस सबको वो क्या करते थे, रिजेक्ट करते थे। और नॉर्मली और आसान आंसर लिखना, they rejected the they rejected the caste system, ठीक है, कास्ट सिस्टम ऐसे भी लिख सकते हो। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। Name some important saints of Maharashtra. जो कुछ इंपॉर्टेंट सेंट है उनके लिखे ज्ञानेश्वर, नामदेव, एकनाथ, तुकाराम, सक्कूबाई, चोखा मेला। तो ये हो गए इंपॉर्टेंट सेंट्स, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ये बहुत ही मतलब एक अच्छे से आप इस worksheet को पूरा करेंगे, साथ में याद करते रहेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लगता है मुझे ये, खैर ये मेरा इंपॉर्टेंट फेवरेट टॉपिक भी है क्योंकि मुझे मेडिटेशन करना बहुत पसंद है। <laughs> अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। एंड निशा मैम का आज बर्थडे है, आप लोग विश करना चाहें तो निशा मैम को विश कर सकते हैं। Thank you, have a nice day, may God bless you.